नमस्ते, मैं SOMMA PATHAK, आप सबकी वेल विशर। आज आप लोगों को एक Sacred Code बताने वाली हूँ जिसको यूज करके आप बहुत से अलग-अलग टाइप के नेगेटिविटीज को दूर कर सकते हैं। अब वो नेगेटिविटीज क्या है? हो सकता है आपका मन उदास हो, किसी से झगड़ा हुआ हो या किसी से मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है तो आपका मन दुखी है, ये एक नेगेटिविटी हो सकती है। किसी ने आपको कुछ कह दिया कि आप, अ, बहुत दुबले लग रहे हैं या बहुत मोटे लग रहे हैं या आपका रंग सांवला लग रहा है, आप ग्लैमरस नहीं लग रहे हैं, ऐसे कुछ ना कुछ, अ, किसी ने कह दिया, तब यही नेगेटिव बातें हमारे मन में पूरा दिन चलता रहता है और जाने अनजाने हम ऐसे नेगेटिव, अ, वाइब्स के वजह से, नेगेटिव एनर्जी में डीप जाने के वजह से क्या होता है, हम ऐसे ही नेगेटिविटीज़ को अट्रैक्ट कर लेते हैं, पर हम हाई वाइब्स में नहीं जा पाते। हमें हमेशा ज़रूरी है कि हम अपना वाइब्रेशन को हाई करें। जब भी किसी भी तरह का लो एनर्जी हमें अटैक करता है, किसी भी तरह का नेगेटिविटी हमारे अंदर आता है, तो जान लीजिए कि आपका ऑरा बिल्कुल स्ट्रांग नहीं है। ऑरा अगर स्ट्रांग और बैलेंस होता है तो ये छोटी-मोटी बातें आपको कभी भी परेशान नहीं करेंगी, आपके मन में डर नहीं आएगा। ऑरा क्या होता है इसके बारे में अगर आप लोग जानना चाहते हैं और आपको कैसे प्रोटेक्ट करना चाहिए इनके बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो ज़रूर ज़रूर बताइएगा, कमेंट कीजिएगा। मैं इसके ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगी ताकि आप लोगों को इसके बारे में जानकारी हो और आप खुद अपना ऑरा प्रोटेक्ट कर पाए, प्रोटेक्ट रख सके और नेगेटिविटी से बच सके। तो और भी क्या-क्या नेगेटिविटी आ सकती है? वर्क प्लेस में, अ, वर्क लोड होने की वजह से, बहुत ज़्यादा प्रेशर, अ, होने की वजह से, काम का प्रेशर होने की वजह से हमा-, हमारे मन में डिप्रेशन आता है। कभी-कभी, कभी-कभी हम जो चाहते हैं वो हमें नहीं मिल रहा है, लाख कोशिश करने के बाद भी हमें अगर नहीं मिल रहा है तो तब हम डिप्रेस्ड हो जाते हैं, हम टेंस्ड हो जाते हैं और नेगेटिविटी, अ, आती है। हमें लगता है कि हमसे और कुछ हो नहीं पाएगा, हम ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ऐसे नेगेटिविटीज़ या नेगेटिव थॉट्स हमारे अंदर आते रहते हैं। तो अगर आपका तबीयत खराब है, बहुत फ्रीक्वेंटली आप, अ, इल हो जाते हैं, मतलब आप, आपका तबीयत खराब हो जाता है, किसी न किसी कारण से आपका हेल्थ खराब हो रहा है, तो इसके लिए आप चाहे तो रेकी सीखिए। रेकी सीखने से और रेगुलर सेल्फ हीलिंग करने से आपका हेल्थ, छोटे मोटे चीज़ें जो हेल्थ प्रॉब्लम्स होते हैं वो तो तुरंत आप सेल्फ हीलिंग के टाइम ही ठीक हो जाएगा और आप खुद के साथ साथ अपने फैमिली मेम्बर्स को भी हील कर पाएंगे।
पर आपका ऑरा भी प्रोटेक्ट होने लगेगा। सेल्फ हीलिंग जब करते हैं, रेकी एट्यूनमेंट या प्लेसमेंट लेने के बाद जब हम सेल्फ हीलिंग करते हैं तो ऑटोमेटिकली हमारा ऑरा स्ट्रांग होता है और नेगेटिव थॉट्स, नेगेटिव जो वाइब्रेशंस, नेगेटिव एनर्जीज अगर हमें अटैक भी करती है तो बहुत जल्दी हम उससे बाहर आ, आ सकते हैं, ओवरकम कर सकते हैं। तो चलिए, वो तो आप रेकी सीखने से तब आपको पता चलेगा। तो आज जो Sacred Code मैं आपको बताने वाली हूँ वो है zero nine two seven, zero nine two seven. इस Sacred Code को आप लेफ्ट बॉडी पार्ट पे ब्लू पेन से लिख लीजिए और जितना ज़्यादा हो सके चैंटिंग कीजिए। कब करना है चैंटिंग? जब आपका मन उदास है, आपके आपको कोई नेगेटिव थॉट्स बहुत परेशान कर रहा है, आप चाहते हुए भी उदासी से बाहर नहीं आ पा रहे हैं, आपका तबीयत खराब है या किसी ने कुछ कह दिया, किसी से मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है और उससे आप उभर नहीं पा रहे हैं, तब आप ये zero nine two seven, zero nine two seven, zero nine two seven इसको चैंटिंग कीजिए। कम से कम तीन मिनट कीजिए हर बार। जब भी आपको वो नेगेटिव थॉट्स जो आपके वाइब्रेशंस को लो कर रहे हैं, आपको और भी डिप्रेशन में डाल रहे हैं, आप तुरंत उस थॉट को एनर्जी ना देके zero nine two seven, zero nine two seven, zero nine two seven chanting कीजिए। घड़ी देख के तीन मिनट चैंटिंग कीजिए और फिर देखिए आपके एनर्जी में कितना अच्छा एक पॉजिटिव चेंज आता है, शिफ्ट आता है। तो आशा करती हूँ ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। आप करके देखिए, करने के इसको आप चैंटिंग करेंगे दिन में तीन बार, चार बार, पांच बार, जितने बार ज़रूरी है आप कर सकते हैं। इससे कोई साइड इफेक्ट, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, तो इससे डरने की भी कोई बात नहीं है। ये छोटे बड़े बुजुर्ग महिला पुरुष सभी लोग चैंट कर सकते हैं। आप खुद भी इस Sacred Code को चैंट करके पॉजिटिव बन जाइए, पॉजिटिव रहिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, अपने कलीग्स के साथ, अपने वेल विशर्स के साथ ये शेयर कीजिए ताकि वो भी अपने नेगेटिविटी से बाहर आके पॉजिटिव एनर्जी में आ जाए और खुश रहें। आज यहीं तक, नमस्ते।